I carry my heart Hello everyone, welcome to online SS classes ओके, आज हम lesson 4 पढ़ेंगे तो सभी बच्चे lesson 4 निकालें और topic है इसका Indian states ओके बच्चों, तो आप लोग साब lesson 4 निकालें, page number 22 ओके इन इस lesson, we will learn about names of states, union territories with their capitals ओके बच्चों, इस lesson के अंदर है मैं किस किस चीज के बारें पढ़ेंगे हमारा जो states है, इंडिया के अंदर बहुत सारे states है, आपको मालूम है कितने states है हमारे इंडिया के अंदर, वो सभी इस lesson के अंदर अभी मैं आपको पढ़ाऊंगी, functions of states and central government और जो central government है, और state government है उनका जो function है, वो भी मैं आपको इसमें समझाऊंगी मगर आज हम कुछ, जो हमारा जो state है उसके बारे में आज थोड़ा हम read करेंगे Political Map of India आपको मालूम है इंडिया का मैप कैसा होता है तो उसके बारे में हम आज थोड़ा देखेंगे अब कंट्री, इंडिया is also known as भारत इस lesson से पहले आप जो last video थी, उसमें मैंने आपको अपने कंट्री के बारे में समझाया था और आज भी इसके अंदर भी हमारी कंट्री के बारे में अधिकतर जायनकारी हमें मिलेगी तो हमारे कंट्री को हम इंडिया और दूसरा क्या नाम है हमारे कंट्री का भारत जो हमारे इंडिया का जो नाम है वो हमें कहां से मिला है पता है आपको बच्चों जो नदी है इंडस नाम की नदी है वहां से हमें इंडिया का नाम हमें मिला है इंडिया is the seventh largest country in the world जो इंडिया है वो आपको पहले ही मालू है seventh largest country है world में it measures around 3200 km इसका जो नाब है आपको पता है पहले भी बताया मैंने 3200 km from north to south north से लेके south तक इसका इतना measurement है and about 3000 km from east to west और east से west तक इसका कितना measurement है 3000 km our neighbors are Pakistan, Afghanistan, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Myanmar, Bangladesh and China ये हमारे neighbors है these are 29 states and 7 union territories और आपको ये भी माले हो हमारे इंडिया में कितने states है अब आपको बता रही हूँ 29 states है and 7 union territories हैं इंडिया में Delhi is the capital of our country हमारी country का जो capital है वो क्या है Delhi ही है each state of union territory has its own capital अब आपको बताती हूँ में कि हमारी इंडिया का एक ही capital है उसका नाम है Delhi मगार जो union territories है उनका एक अलग अलग अपना खुद का एक capital होता है see the list of states then their respective capital cities और आपको अगला जो next वीडियो में बताऊंगी आपको समझाऊंगी वो उन states का जो capital है उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी आज तक मैं आपको इतना ही समझाऊंगी और आप इसको please read करें page number 22 पर lesson for Indian states okay next video हम मिलते हैं तब तक के लिए bye take care